नमस्का दोस्तों हमारे चनल इस यूए इस यूए में आपका स्वागत है मेरा नाम विपलब घोस्त तो फाइनली फ्रैंसेसी मोडरसाइकल ब्रांड मैस ने कंपनी का एक नया स्क्रेंबलर मैस एक्सराइड 650 को लंच कर दिया है एक नियो रेट्रो स्क्रेंबलर है जो डुक तो सबसे बहले बात करते हैं इंजिन के बारे में एक्सराइड में 643.7 सिंसी का सिंगल सिलिंडर एंजिन है जो कि 6000 पर 40 बीएसपी और 4500 पर 45 नम का टॉक जेनरेट करता है इसमें पांच स्पीड का गियर बॉक्स मिलता है साथ ही फॉयल केपसिटी की बात करें तो इसमें कि जो सिट की हाइड है वो 870 mm वाली है एक्सराइड में 17 इंजिन का टायर लगा हुआ है जो कि वैर स्कोक विल के साथ आता है दोनों साइड में सिंगल डिस्क के साथ 320 mm फ्रांट डिस्क और 240 mm रेर डिस्क लगा हुआ है इस बाइक में एक छोटा इंजिन बेस लेट भी है जो स्क्रैमलर की आफ रोड कैपसिटी को रेखांगीत करता है अब बात करते हैं प्राइस की तो मैस एक्स 650 की जो प्राइस है वो 559 येरो बदला 5 लग के आस पास है इस गारी की अदर फिचेस की बात करें तो लाइक सस्पेंसिन की बात करें तो इसमें फ्रॉंट में 41 mm का तेलेस्कोपिक फाक त्या हुआ है और रेस में मोनो सौक प्रिलो्ट एडजस्टबल इसमें दिया अगया है गाडी की वरनिटी की बात करें तो इसमें आपको पांच साल की वरनिटी मिलती है जो की काफी अच्छा है कंपनी की हेड़क वाथ करें तो इसका जो बाइक के सौकिन है तो ये बाइक आपके लिए एक अच्छा ओप्सन हो सकता है हाला कि इंडिया में इसका लच को लेकि अभी तक कमपनी ने कोई ऑफिशल एनॉंसमेंट अभी तक नहीं किये है और डिमेरिट की बात करें तो इस गारी में एक जो डिमेरिट मुझे लगता है वो है इसके सीट हाइट तो सीट की हाइट काफी जड़ा है और इसमें एड़ेस्टबल सीट हाइट का कोई आफसन नहीं दिया हुआ है तो अगर सौट हाइट के कोई लोग इस गारी को पसंद करते हैं कोई चलाना चाहते हैं तो उसके लिए ये परिसानी उठाना पड़ स लगती है तो आज के लिए इतना ही गारी के बारे में दी गए इंफोमिशन आपको अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और सेर जरूर करें और आप अगर हमारे चैनल में नए है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें हम फिल्म लेंगे नाइश टोर के साथ ने ने उसके साथ ने रिवी के साथ तब तक लिए जहीं बाबाई